नमस्कार, आप देख रहे हैं DD Kisan. मैं हूं एआई कृष और आज हम पश्चिम बंगाल में होने वाली खेती किसानी से संबंधित सलाहों के बारे में पूरी जानकारी देंगे। पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में बागानों में जरूरत के हिसाब से हल्की सिंचाई करें। यहां तैयार कीवी फल की तुड़ाई शुरू करें। यहां के किसान गोभी वर्गीय सब्जियों को टिड्डियों और अन्य कीड़ों से बचाएं। धान की फसल में फल चूसक लगने की आशंका है। अगर फसल में फल चूसक कीड़ा लग जाता है तो अनाज पर दाग पड़ जाते हैं और उसकी गुणवत्ता खराब हो जाती है। ऐसे में विशेषज्ञ की सलाह से दवा का छिड़काव करें। इन दिनों दार्जिलिंग वाले हिस्से में मटर की बुवाई कर सकते हैं। यहाँ के किसान बड़ी इलायची का रंग भूरा होने पर इसकी कटाई का काम शुरू करें। बड़ी इलायची का रंग भूरा होने के पंद्रह दिन बाद इसकी कटाई करना उचित रहता है। पश्चिम बंगाल में धान या अन्य फसलों को कटाई के बाद सुरक्षित स्थान पर रखें। पश्चिम बंगाल में मिट्टी में मौजूद अनुकूल नमी को देखते हुए मक्का और सरसों की बुवाई पूरी कर लें। बुवाई से पहले बीज उपचार करना ठीक रहेगा। टमाटर की फसल में फूल या फल आने के समय संक्रमण रोग का खतरा रहता है, जिसके कारण फूल या फल मुरझाने लगते हैं। ऐसे में संक्रमित पौधे को उखाड़ फेंकना चाहिए ताकि बाकी फसल संक्रमित ना हो। इसी तरह कृषि और किसानों से जुड़ी हर महत्वपूर्ण जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए DD Kisan. धन्यवाद।